नमस्कार दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल Exam Learner में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग यूपीपीएससी यानी कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के द्वारा आयोजित एलटी ग्रेड भर्ती परीक्षा के लिए सामान्य अध्ययन पेपर, जो कि पेपर फर्स्ट होता है, तीस प्रश्न इसमें पूछे जाते हैं, प्रैक्टिस सेट चौदह जो है हल करने वाले हैं। और इसके पहले आपको बता दें कि तेरह प्रैक्टिस सेट हल कराया जा चुका है जीएस का। जो लोग नहीं देखे हैं चैनल के प्लेलिस्ट में जाके आप वहां से सभी वीडियो को देख सकते हैं। साथ में यूपी स्पेशल का वीडियो भी जो है अपलोड किया गया है, तो उसे भी आप लोग देख सकते हैं। तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले मिलता रहे। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों Unacademy पे अभी यूपीपीएससी और यूपी ट्रिपल सी एग्जाम के लिए मेगा सब्सक्रिप्शन ऑफर चल रहा है। तो यदि आप सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं तो Unacademy पे अभी आपको जो है बारह मंथ के सब्सक्रिप्शन पे दो मंथ का फ्री सब्सक्रिप्शन दिया जा रहा है और चौबीस मंथ का सब्सक्रिप्शन लेने पर आपको थ्री मंथ का फ्री सब्सक्रिप्शन दिया जा रहा है। तो ये ऑफर जो है अभी आपका अट्ठाईस और उनतीस दिसंबर तक के लिए ही वैलिड है। यदि आप यूपीपीएससी या यूपी ट्रिपल सी एग्जाम के प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो आप Unacademy लर्निंग प्लेटफॉर्म से जुड़ के अपनी तैयारी को बेहतर कर सकते हैं और आप एग्जाम को क्रैक कर सकते हैं। उसके बाद लक्ष्य है यूपीपीएससी दो हज़ार तेईस, जिसमें आपको बारह महीने में प्रारंभिक और मुख्य परीक्षा की कंप्लीट जो है तैयारी कराई जाएगी और ये बैच शुरू हो रहा है उनतीस दिसंबर दो हज़ार इक्कीस से। तो लैंग्वेज आप देख सकते हैं हिंदी मीडियम है। तो आप लोग यदि ज्वाइन करना चाहते हैं यूपीपीएससी दो हज़ार तेईस देना चाहते हैं तो आप जो है इस बैच से जुड़ सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया गया, वहाँ से जाके आप डिटेल चेक कर सकते हैं। और सब्सक्रिप्शन लेते समय हमारा रेफरल कोड आप यूज जरूर कीजिएगा examlearner, जिससे आपको जो है टेन परसेंट का डिस्काउंट भी मिल जाएगा। तो ये रेफरल कोड आप यूज जरूर कीजिएगा सब्सक्रिप्शन लेते टाइम। पहला प्रश्न है, पंचायती राज प्रणाली में पंचायत समिति किस स्तर पर गठित की जाती है? चार विकल्प है आपके सामने, इसमें बताना है कि कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो बी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा, खंड यानी कि ब्लॉक स्तर पर। पंचायती राज प्रणाली में खंड स्तर पर पंचायत समिति का गठन किया जाता है और पंचायती समिति के सदस्यों का चुनाव वह जनता के द्वारा प्रत्यक्ष रूप से होता है और पंचायतों का कार्यकाल अपने प्रथम अधिवेशन के लिए निर्धारित तिथि से ठीक पाँच वर्ष तक का होता है। दूसरा प्रश्न है, भारत में दल बदल अधिनियम कब पारित किया गया? तो उन्नीस सौ पचासी ईस्वी, ये विकल्प यहाँ पे सही हो जाएगा। भारत में वर्ष उन्नीस सौ पचासी में बावनवें संविधान संशोधन के द्वारा दल बदल विरोधी कानून पारित किया गया और संविधान की दसवीं दसवीं अनुसूची जो है इसी संशोधन से यह जुड़ी हुई है। तीसरा प्रश्न है, भारतीय संविधान में किस अनुच्छेद के तहत संशोधन किया जाता है?
तो वह आर्टिकल 368 बी सॉरी डी ऑप्शन जो है यहाँ पे सही हो जाएगा। भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के प्रावधानों के द्वारा संशोधन किया जाता है और संविधान संशोधन विधेयक यह संसद के दोनों सदनों द्वारा अलग अलग विशेष बहुमत से पारित होना आवश्यक होता है। तो आर्टिकल पूछा गया 368 सही हो जाएगा। चौथा प्रश्न है, भारत के मुख्य निर्वाचन आयुक्त की पदावधि किस उम्र सीमा तक होती है? तो पैंसठ वर्ष तक। सी विकल्प यहाँ पे सही हो जाएगा। भारत के मुख्य निर्वाचन आयुक्त की पदावधि छः वर्ष या पैंसठ वर्ष की आयु तक जो भी पहले हो, होता है। मुख्य निर्वाचन आयुक्त यह सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के समकक्ष होते हैं। अतः जितना वेतन उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों को दिया जाता है, उतना ही मुख्य निर्वाचन आयुक्त को भी दिया जाता है। और मुख्य निर्वाचन आयुक्त की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। पांचवा प्रश्न है, कौन सी संस्था संवैधानिक नहीं है? तो इसमें ये ऑप्शन आप देख सकते हैं, मानवाधिकार जो दिया गया है। मानवाधिकार आयोग की स्थापना मानवाधिकार संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे के प्रावधानों के द्वारा 12 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे ईस्वी में की गई थी, जो संवैधानिक संस्था यह नहीं है। बाकी राज्य वित्त आयोग यह संवैधानिक संस्था है, राज्य निर्वाचन आयोग भी है और जिला पंचायत भी। छठवां प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित राज्यों या संघ राज्यों में से कौन पाकिस्तान से सीमा नहीं बनाता है? तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, गुजरात भी सीमा बनाता है, पंजाब भी, राजस्थान भी, हिमाचल प्रदेश जो है ये पाकिस्तान से सीमा नहीं साझा करता है। तो ये ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। सातवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन राज्य सर्वाधिक राज्यों से सीमा बनाता है? तो वह उत्तर प्रदेश। डी विकल्प यहाँ पे सही हो जाएगा। उत्तर प्रदेश कुल नौ राज्यों और जो है संघ शासित प्रदेशों से सीमा साझा करता है, जिसमें एक जो है केंद्र शासित प्रदेश है वह है दिल्ली। बाकी जो है यह हिमाचल प्रदेश से उत्तर प्रदेश की सीमा लगती है, हरियाणा से भी लगता है, बिहार से भी लगता है, उत्तराखंड से, मध्य प्रदेश से, राजस्थान से, झारखंड, छत्तीसगढ़ और एक केंद्र शासित प्रदेश है वो है दिल्ली। तो कुल पूछा जाएगा तो नौ होगा और राज्य केवल पूछा जाएगा तो आठ हो जाएगा। आठवां प्रश्न है, पुदुचेरी का विभाजन क्षेत्र किस राज्य में नहीं है? तो तेलंगाना में नहीं है ये। बी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। पुदुचेरी का विस्तार तीन राज्यों में है, एक तो है तमिलनाडु में, उसके बाद है केरल में है और आंध्र प्रदेश में है। और पुदुचेरी की राजधानी जो है पुदुचेरी ही है और यहाँ तमिल, तेलुगु, मलयालम, फ्रेंच और अंग्रेजी भाषा बोली जाती है। उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में फ्रांसीसी उपनिवेश से यह मुक्त होकर के इसका विलय भारत में हुआ था। नौवां प्रश्न है, गोविंद सागर झील भारत के किस राज्य में स्थित है?
तो यह है हिमाचल प्रदेश में। सी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। गोविंद सागर झील हिमाचल प्रदेश में सतलज नदी से निर्मित किया गया है और इसका नाम सिखों के दसवें गुरु गोविंद सिंह के नाम पर रखा गया है। तो सी ऑप्शन यहाँ पे सही होगा। दसवां प्रश्न है, सविनय अवज्ञा आंदोलन के समय महात्मा गांधी ने कौन सा सत्याग्रह शुरू किया था? तो नमक सत्याग्रह, ये विकल्प सही होगा। सविनय अवज्ञा आंदोलन ये 6 अप्रैल 1930 ईस्वी को प्रारंभ हुआ था और गांधी जी ने 12 मार्च 1930 से लेकर के 5 अप्रैल 1930 ईस्वी तक नमक सत्याग्रह अर्थात नमक कानून के उल्लंघन हेतु दांडी मार्च इन्होंने किया था। ये ऑप्शन सही हो जाएगा। ग्यारहवां प्रश्न है, नर्मदा बचाओ आंदोलन से निम्नलिखित में से कौन संबंधित है? तो सी विकल्प से होगा मेधा पाटेकर। नर्मदा बचाओ आंदोलन प्रसिद्ध पर्यावरण कार्यकर्त्री जो मेधा पाटेकर द्वारा चलाया गया और पी हेगड़े के द्वारा चलाया गया था एपिको आंदोलन, जो कि कर्नाटक में चलाया गया था यह। और डॉक्टर सलीम अली जो यहाँ पे दिया गया है, ये जो है प्रसिद्ध पक्षी वैज्ञानिक थे। सुंदरलाल बहुगुणा का संबंध था चिपको आंदोलन से, जो कि उत्तराखंड में यह आंदोलन शुरू किया गया था और यह पेड़ों की कटाई से संबंधित था। अगला जो प्रश्न है, विश्व वानिकी दिवस कब मनाया जाता है? तो 21 मार्च को मनाया जाता है। बी ऑप्शन सही हो जाएगा। 5 जून को विश्व पर्यावरण दिवस के रूप में मनाया जाता है। 16 सितंबर को विश्व ओजोन परत संरक्षण दिवस के रूप में मनाया जाता है और 31 मई को मनाया जाता है तंबाकू, विश्व तंबाकू निरोध दिवस के रूप में। अगला प्रश्न अब देखते हैं कि ऋग्वेद है, तो ऋग्वेद यह स्रोतों का संकलन है, ये ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। ऋग्वेद सबसे प्राचीन वेद है, इसमें स्रोतों का संकलन है और वेदों की संख्या कितना है? 4, और उपनिषदों की संख्या है 108। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस राजवंश के अभिलेख से इस परंपरा का समर्थन होता है कि लुम्बिनी शाक्य मुनि बुद्ध का जन्म स्थान था? तो वह मौर्य, ये विकल्प यहाँ पे सही हो जाएगा। मौर्य वंशीय शासक अशोक, अशोक के रुम्मिनदेई अभिलेख से सूचना मिलती है कि शाक्य मुनि बुद्ध का जन्म लुम्बिनी में हुआ था। पंद्रहवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस प्रथा की शुरुआत राजपूतों के समय में हुई थी?
तो वह जौहर प्रथा। सी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। राजपूतों द्वारा मुस्लिम आक्रमणकारियों से स्त्रियों की रक्षा के लिए जौहर प्रथा का प्रचलन हुआ था। इसमें सभी राजपूत पुरुषों के युद्ध में मारे जाने के पश्चात किले में सभी स्त्रियां सामूहिक रूप से चिता में कूदकर अपनी जान देते जान दे देती थीं, जिसे जौहर प्रथा कहा जाता था। अगला प्रश्न है, औरंगजेब की मृत्यु के समय मराठा नेतृत्व किसके हाथों में था? तो वह था ताराबाई के हाथों में। डी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। और सत्रहवां प्रश्न है, ब्रिटिश भारत की राजधानी का कलकत्ता से दिल्ली स्थानांतरण किसके काल में क्रियान्वित हुआ? तो वह था लॉर्ड हार्डिंग। बी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। लॉर्ड हार्डिंग के समय भारत की राजधानी का कलकत्ता से दिल्ली स्थानांतरण किया गया और वायसराय लॉर्ड हार्डिंग ने 1911 ईस्वी में जॉर्ज पंचम एवं महारानी मेरी को भारत बुलाया तथा दिल्ली में एक भव्य दरबार का आयोजन भी किया, जिसे दिल्ली दरबार के नाम से जाना जाता है। और इसी दरबार में बंगाल विभाजन को रद्द किया गया था 1911 में और राजधानी को जो है स्थानांतरण की घोषणा भी की गई थी। अठारहवां प्रश्न है, रॉलेट एक्ट किस वायसराय के काल में पारित हुआ था? तो लॉर्ड चेम्सफोर्ड। सी विकल्प यहाँ पे सही हो जाएगा। लॉर्ड चेम्सफोर्ड यह वर्ष 1916 से लेकर के 1921 के मध्य जो है भारत के वायसराय रहे। इन्हीं के कार्यकाल में वर्ष 1919 में रॉलेट एक्ट कब पारित हुआ था? तो 1919 में रॉलेट एक्ट पारित हुआ था। अगला प्रश्न है, गुरुत्वाकर्षण के सार्वभौमिक नियम का प्रतिपादन किसने किया? तो न्यूटन के द्वारा किया गया था। ये ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। और इस नियम के अनुसार जो है दो पिंडों के बीच लगने वाले आकर्षण बल का परिणाम उन पिंडों के द्रव्यमान के गुणनफल के समानुपाती तथा उनके बीच की दूरी के व्युत्क्रमानुपाती होता है। और बीसवां प्रश्न, निम्नलिखित में किसके लिए माध्यम आवश्यक नहीं है? तो विकिरण के लिए। ये विकल्प यहाँ पे सही हो जाएगा। विकिरण द्वारा ऊष्मा के स्थानांतरण में किसी माध्यम जैसे कि वायु अथवा जल की आवश्यकता नहीं होती है। इक्कीसवां प्रश्न है, भारतीय संविधान में समानता का अधिकार पांच अनुच्छेदों द्वारा स्वीकृत है, वे कौन से अनुच्छेद हैं? तो वह अनुच्छेद चौदह से लेकर के अठारह तक। बी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। भारतीय संविधान द्वारा समानता का अधिकार अनुच्छेद चौदह से अठारह के बीच में दिया गया है और जिसमें है धर्म पालन का अधिकार, तो वह आपका पच्चीस से अट्ठाईस के बीच में है।
और स्वतंत्रता का अधिकार जो दिया गया हुआ उन्नीस से लेकर के बाईस तक, ये उन्नीस अनुच्छेद उन्नीस से लेकर के बाईस तक यह स्वतंत्रता का अधिकार इसमें है। और समानता का अधिकार पूछा गया है यहाँ पे, तो अनुच्छेद चौदह से अट्ठारह होगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन जल से हल्का है? तो वह है सोडियम। बी ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ पे। सोडियम का आपेक्षिक घनत्व जीरो दशमलव नौ सात होता है और जल से हल्का होने के कारण यह जल पर तैरने लगता है। तेईसवां प्रश्न है, लाल रक्त कणिकाएं यानी कि आरबीसी मुख्यतया बनती हैं तो अस्थि मज्जा में, बोन मैरो में। डी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। लाल रक्त कणिकाएं श्वसन अंगों से ऑक्सीजन लेकर सारे शरीर में पहुंचाने का कार्य करती हैं और लाल रक्त कणिका अस्थि मज्जा यानी कि बोन मैरो में विकसित होती है और मनुष्य के शरीर में लगभग एक सौ बीस दिनों तक ये प्रसारित होती रहती हैं। पूछा जाता है आरबीसी का जीवन काल कितने दिनों का होता है, तो एक सौ बीस दिन का होता है। और तिल्ली या प्लीहा जिसे स्प्लीन कहते हैं, यह पुरानी रक्त कणिकाओं को नष्ट करने का भी कार्य करता है। तो आरबीसी जो है पूछा जाता है कहाँ नष्ट होती हैं, तो प्लीहा या स्प्लीन में। चौबीसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा रोग एक वायरस द्वारा होता है? तो वह हेपेटाइटिस। डी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। हेपेटाइटिस बी एक संक्रामक रोग है जो हेपेटाइटिस बी नामक वायरस के कारण होता है। पच्चीसवां प्रश्न है, निम्नलिखित वृक्षों में कौन पारिस्थितिकी मित्र नहीं है? तो वह है यूकेलिप्टस। बी ऑप्शन सही हो जाएगा। यूकेलिप्टस को उसकी अत्यधिक जल ग्रहण शक्ति के कारण पर्यावरण शत्रु के रूप में घोषित किया गया है। इसको जिस स्थान पर लगाया जाता है वहाँ की मिट्टी का जल स्तर वह काफ़ी नीचे चला जाता है। छब्बीसवां प्रश्न है, भोपाल गैस त्रासदी से संबंधित यौगिक का नाम था? तो वह है मिथाइल आइसोसाइनाइड, जिसे शॉर्ट फॉर्म में कहते हैं एम आई सी। भोपाल गैस त्रासदी ये उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी में हुई थी और भोपाल में स्थित यूनियन कार्बाइड नामक कंपनी से मिथाइल आइसोसाइनाइड यानी कि एम आई सी नामक जहरीली गैस के रिसाव से हजारों लोगों की मृत्यु हुई थी। सत्ताईसवां प्रश्न है, नाभिकीय ऊर्जा का उपयोग प्रायः कारक है, तो वह है ऊष्मीय प्रदूषण का। सी विकल्प यहाँ पे सही हो जाएगा। और अट्ठाईसवां प्रश्न है, अधूरे प्रज्वलन के कारण मोटर कार एवं सिगरेट से निकलने वाली रंगहीन गैस कौन सी है?
तो वह है कार्बन मोनोऑक्साइड। सी विकल्प यहाँ पे सही हो जाएगा। मोटर कार तथा सिगरेट के अधूरे प्रज्वलन के कारण निकलने वाली रंगहीन गैस कार्बन मोनोऑक्साइड है और यह रक्त के हीमोग्लोबिन के साथ क्रिया करके एक अस्थायी यौगिक बना लेती है, जिससे हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन को ऊतकों तक नहीं पहुंचा पाता है और यह मानव स्वास्थ्य के लिए अत्यंत ही हानिकारक गैस है कार्बन मोनोऑक्साइड। उनतीसवां प्रश्न है, एक पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा की मात्रा एक पोषण स्तर से अन्य स्तर में स्थानांतरण के पश्चात क्या होता है? तो घटता है। एक आपको पहले भी बताया गया है, बी ऑप्शन सही हुआ। पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा का प्रवाह अजैविक प्रणाली से जैविक प्रणाली की दिशा में होता है और उष्मागतिकी के दूसरे नियम के अनुसार देखा जाए तो जब ऊर्जा एक पोषण स्तर से अन्य पोषण अन्य स्तर में जो है स्थान परिवर्तन करती है तब उसका कुछ ह्रास होता है, यानी कि कमी होती है और हर पोषण स्तर पर उपलब्ध ऊर्जा की मात्रा घटती जाती है। इसीलिए शीर्ष मांसाहारी को जो है सबसे कम ऊर्जा की प्राप्ति होती है। तो यहाँ पे बी ऑप्शन सही हो जाएगा। अंतिम प्रश्न यह है कि पारिस्थितिकी तंत्र यानी कि you ecosystem में उच्चतम पोषण स्तर प्राप्त है तो वह सर्वाहारी वर्ग को यानी कि ऑमनीवोरस को। सी विकल्प यहाँ पे सही हो जाएगा। पारिस्थितिक तंत्र यानी कि इकोसिस्टम की आहार श्रृंखला में देखा जाए तो उच्चतम पोषण वह सर्वाहारी वर्ग को प्राप्त होता है। तो दोस्तों ये था आपका एल टी ग्रेड भर्ती परीक्षा के लिए सामान्य अध्ययन का चौदहवां प्रैक्टिस सेट। इसके पहले तेरह प्रैक्टिस सेट हल कराए जा चुके हैं। तो जो लोग नहीं देखे हैं चैनल के प्लेलिस्ट में जाके आप वहां से सभी वीडियो को देख सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर कर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा जिससे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले मिलता रहे। तो वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। दोस्तों Unacademy पे जो है उद्गम UPPSC R O R O दो हज़ार इक्कीस मेंस के लिए यानी कि पेपर टू और पेपर थ्री के लिए बैच को शुरू कर दिया गया है। जो लोग जो है Unacademy पर आर ओ आर ओ मेंस के लिए जुड़ना चाहते हैं या जो है कोर्स लेना चाहते हैं तो आप जुड़ सकते हैं। हिंदी आलेखन है इसमें, सामान्य हिंदी है और हिंदी निबंध। ये बैच आपका बाईस दिसंबर से शुरू कर दिया गया है। आप नीचे डिस्क्रिप्शन में जाके वहाँ से जो है डिटेल में देख सकते हैं और बैच से जो है जुड़ सकते हैं। उसके बाद है उन्नत यूपी लेखपाल दो हज़ार इक्कीस प्रिपरेशन बूस्टर सीरीज जो है ये शुरू कर दिया गया है। आप इसे भी जो है इसमें इनरोल होकर के जो है आप ये पूरी जो है डिटेल आप नीचे डिस्क्रिप्शन में देख सकते हैं। ये छः बजे शाम को जो है ये नब्बे मिनट का सेशन होता है जिसमें कंप्लीट सिलेबस जो है आपको दिया जाएगा। ये प्रत्येक सैटरडे यानी कि शनिवार को फ्री टेस्ट सीरीज जो है कराया जाता है। सौ क्वेश्चन होते हैं जिसमें दो सौ पचास मार्क्स के होते हैं। तो नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है लिंक, आप जो है वहाँ से जाके इनरोल हो सकते हैं। फिर आपका विजयी भव UPPSC PCS mains test series, तो आप जो है शेड्यूल यहाँ पे देख सकते हैं और टाइम इसका आपका साढ़े नौ से साढ़े बारह है, आप ज्वाइन कर सकते हैं। फिर आपका विजेता UPPSC prelims GS paper का फर्स्ट टेस्ट सीरीज जो कि फ्री एमसीक्यू बेस्ड जो है टेस्ट सीरीज है ये, और बारह से लेके छब्बीस दिसंबर तक जो है ये आपका बैच है। नीचे डिस्क्रिप्शन में इसका भी जो है लिंक दे दिया गया और इसमें आप जो है रैंक वन टू थ्री फोर से लेके ट्वेंटी फाइव तक जो है आपको रिवार्ड भी दिया जाएगा। नीचे जो है डिस्क्रिप्शन में पूरा डिटेल्स दे दिया गया, वहाँ पे जाके आप जो है चेक कर सकते हैं। और इसके लिए आपको सबसे पहले Unacademy का लर्निंग ऐप इंस्टॉल करना होगा। इंस्टॉल करने के लिए आप प्ले स्टोर पे जाके Unacademy लर्निंग ऐप जो इंस्टॉल कर लीजिएगा। फिर अपने मोबाइल नंबर या ईमेल आईडी के थ्रू जो है आप लॉगिन करके आप जो है सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। सब्सक्रिप्शन लेते समय हमारा रेफरल कोड यदि आप यूज़ करेंगे Exam Learner तो टेन परसेंट आपको जो है डिस्काउंट भी वहाँ पर मिल जाएगा।